हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जितेंद्र सरीन है और मैं दृष्टि के बिहाफ पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम लोग जो डिस्कस करने जा रहे हैं, एक इंट्रोडक्शन लेने जा रहे हैं CUET के तीसरे सेक्शन के ऊपर। तो CUET जैसा कि हम सबको पता है, कॉमन यूनिवर्सिटीज एंट्रेंस टेस्ट अब आ गया है। उसमें तीन सेक्शंस हैं जिसके बारे में आपको नॉलेज होगी। मैं छोटा सा ब्रीफ कर देता हूं एक आपके लिए। जो पहला सेक्शन है वो आपका भाषा का ज्ञान है, जिसमें कि टोटल 50 क्वेश्चंस होंगे, उसमें से आपको 40 करने होंगे और जो टाइम होगा वो 45 मिनट का होगा। दूसरा सेक्शन जो है वो आपका सब्जेक्ट के ऊपर है, जो सब्जेक्ट आपने पढ़ा है, सब्जेक्ट डोमेन, उसमें भी टोटल 50 क्वेश्चंस होंगे और उसमें से 40 आपको करने होंगे। उसकी भी जो टाइम आपको मिलेगा करने के लिए 45 मिनट। और जो तीसरा सेक्शन होगा वो है जनरल टेस्ट। अब जनरल टेस्ट में क्या-क्या टॉपिक्स होंगे वो हम लोग देखते हैं। इसमें कुल आपके 75 क्वेश्चन होंगे, जिसमें से आपको 60 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे और इसके लिए जो समय आपको दिया जाएगा वो 60 मिनट का होगा। तो देखते हैं हम लोग सबसे पहले कि जो थर्ड सेक्शन है उसमें क्या-क्या टॉपिक्स हैं। ठीक है, तो थर्ड सेक्शन में यहां से हम लोग थोड़ा सा चेक करना स्टार्ट करते हैं। देखिए यहां से थर्ड सेक्शन जिसमें सामान्य अभिरुचि परीक्षण, जनरल टेस्ट है ये। ठीक है, इसमें आपके लिए जो है 75 में से 60 प्रश्नों का उत्तर देना होगा। सारे के सारे जो टेस्ट प्रश्न होंगे वो बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, एमसीक्यूज। टाइम 60 मिनट का है। अब इसमें क्या-क्या चीजें होंगी, इसमें सामान्य ज्ञान के ऊपर क्वेश्चंस हो सकते हैं, करंट अफेयर्स के ऊपर हो सकते हैं, सामान्य मानसिक अभिक्षमता, संख्यात्मक अभिक्षमता, क्वांटिटेटिव रीजनिंग, कक्षा 8 तक पढ़ाई जाने वाली मूलभूत गणितीय अवधारणाएं, बीजगणित, ज्यामितीय, क्षेत्रमिति, सांख्यिकी का सामान्य अनुप्रयोग, ये सारी चीजें होंगी। और तार्किक तथा विश्लेषणात्मक तर्क शक्ति, तो ये सारी की सारी चीजें जो है वो आपकी इस टेस्ट में होंगी, जनरल टेस्ट में। ठीक है, जिसमें अगर आप देखेंगे कुछ कुछ चीजें जिसमें सामान्य मानसिक अभिक्षमता है आपका जनरल एप्टीट्यूड, ठीक है, संख्यात्मक अभिक्षमता जो संख्याओं से लेकर के न्यूमेरिकल एबिलिटी जो है, और क्वांटिटेटिव रीजनिंग जिसमें ये सब चीजें आएंगी। तो ये तीनों चीजें अगर आप देखेंगे, सामान्य मानसिक अभिक्षमता, संख्यात्मक अभिक्षमता और क्वांटिटेटिव रीजनिंग, ठीक है, ये तीनों लगभग लगभग एक ही चीजें हैं। इसमें इन तीनों को ही मिला करके हम लोग कुछ कोर्स स्ट्रक्चर हमने तैयार किया है और उस कोर्स स्ट्रक्चर के ऊपर हम लोग डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो अब हम लोग आ जाते हैं इस पर आगे। ठीक है, ये अब हमें पता है एक प्रश्न पत्र है, पिछहत्तर प्रश्न, पिछहत्तर में से साठ प्रश्नों को हल करना अनिवार्य है हमारे लिए। अच्छा, अब इसमें कुल पांच खंड होंगे, प्रत्येक खंड में पंद्रह पंद्रह प्रश्न होंगे और अभ्यर्थी को प्रत्येक खंड में से बारह प्रश्न हल करना जरूरी है। अब पहला क्या होगा, सामान्य ज्ञान और करंट अफेयर्स। दूसरा सामान्य अभिक्षमता, इसमें भी बारह क्वेश्चन करने होंगे पंद्रह में से, इसमें भी और इसमें भी। ठीक है, तो ये क्वांटिटेटिव रीजनिंग है, मात्रात्मक तर्क शक्ति हम लोग बोल सकते हैं, जिसमें क्लास एट्थ तक, अब अगर उन्होंने स्पेसिफाई करा है क्लास एट्थ तक पढ़ाए जाने वाले टॉपिक्स, लेकिन उन टॉपिक्स के ऊपर जो क्वेश्चंस है उनका जो डिफिकल्टी लेवल है वो उससे ज्यादा भी हो सकता है, लेकिन टॉपिक्स वही होंगे जो क्लास एट्थ तक पढ़ाए जा चुके हैं। ठीक है, तो सिंपल क्वेश्चंस भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, हो सकता है थोड़े से हम थोड़े से मुश्किल, थोड़े से कठिन क्वेश्चन भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो हम लोग जो कोर्स डिस्कशन करेंगे, हर एक टॉपिक जो हम लोग डिस्कस करेंगे उसमें भी इस चीज का ध्यान रखेंगे कि हम बिल्कुल बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे। थोड़े क्वेश्चंस हम ऐसे करेंगे जो आसान भी होंगे और कुछ क्वेश्चंस हम ऐसे करेंगे जो थोड़े से मुश्किल, उनका थोड़ा सा लेवल जो है ज्यादा मुश्किल होगा या ज्यादा कठिन होगा। ठीक है, तो वो सब चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो लास्ट है वो है तार्किक और विश्लेषणात्मक तर्क शक्ति। ठीक है, तो अब इस सब में से मैं जो चीज आपके साथ डिस्कस करूंगा वो न्यूमेरिकल एबिलिटी, अगर हम बात करें, ये खंड बी, सी और डी, इन तीनों को मिला करके एक जो कोर्स स्ट्रक्चर हमने डिजाइन करा है उसके बारे में मैं आपके साथ डिस्कशन करूंगा। तो अब सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से टॉपिक्स आ सकते हैं। तो क्लास एट्थ को ध्यान में रखते हुए, ठीक है, देखिए संख्या पद्धति जिसको हम लोग नंबर सिस्टम भी बोलते हैं। अब नंबर सिस्टम में बहुत सारी चीजें हैं, जैसे वर्ग है, वर्गमूल है, घन है, घनमूल है, उसके अलावा कुछ बेसिक फॉर्मूले हैं, ठीक है, कुछ जनरल प्रॉपर्टीज हैं नंबर्स की, कुछ जो हमें पता होनी चाहिए, तो वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। फिर महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक, ठीक है, जिसको कि हम एचसीएफ और एलसीएम भी बोलते हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चंस, क्योंकि क्वेश्चंस क्या होंगे, क्वेश्चन हो सकता है आपको भाषा के फॉर्म में दे रखा हो और उससे हमें क्वेश्चन से समझना भी है कि क्या हमें इस क्वेश्चन में एलसीएम लगाना है या एचसीएफ लगाना है, तो वो सब हम सीखेंगे। उसके बाद सरलीकरण करण, तो सरलीकरण में सिंप्लीफिकेशन, कुछ हमारे पास हो सकता है स्क्वायर रूट जो है वर्गमूल के अंदर कुछ संख्याएं दे रखी हो और वर्गमूल के अंदर भी वर्गमूल दे रखा हो और उसको हमें सॉल्व करना हो, तो हम कैसे उसको सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है। फिर वर्गमूल घनमूल मैंने आपको बताई, क्रम एवं श्रृंखलाएं, हो सकता है कुछ सीरीज दे रखी हो, सीरीज में कुछ नंबर्स दे रखे हो और आपको उससे अगला नंबर वहां पर फाइंड करना हो। फिर एवरेज, औसत, औसत के बाद प्रतिशतता, लाभ और हानि, ये सारा क्लास एट्थ का सिलेबस है। साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज, अनुपात एवं समानुपात, मिश्रण और साझेदारी। अब अगर हम लोग सोचें कि ये मिश्रण तो हमने नहीं पढ़ा था क्लास एट्थ में, लेकिन ये जो मिश्रण है ये काफी हद तक अनुपात से ही रिलेटेड है। ऐसे ही साझेदारी अगर हम देखें तो ये किस पे रिलेटेड है, प्रोपोर्शन, समानुपात पर। तो इन्हीं के कॉन्सेप्ट्स को यूज करते हुए हम ये क्वेश्चंस, इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे। इसके अलावा समय और कार्य, ये हमको पता ही है। समय, दूरी एवं चाल, इसके क्वेश्चंस। अब जैसे समय, दूरी और चाल है, तो समय, दूरी और चाल में जो भी हमारे पास टॉपिक्स हैं इसके अंदर, जैसे इसके अंदर औसत चाल भी है, इसके अंदर सापेक्ष चाल भी है, तो कुछ चीजें तो बिल्कुल वही हैं जो क्लास एट्थ में है, कुछ चीजें ऐसी भी हैं जो हम क्लास एट्थ से थोड़ा सा लेवल अप करके क्लासेस में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो ओवरऑल जो हमारा पर्पस है वो सभी तरीके के क्वेश्चंस को कवर कर लेना है, ठीक है। फिर हमारे पास आधारभूत बीजगणित, जिसमें कि कुछ फॉर्मूले ए प्लस बी का वर्ग, ए माइनस बी का वर्ग, उससे थोड़ा सा ऊपर चले तो A plus B plus C का वर्ग, ए प्लस बी का घन, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस और उसके ऊपर बेस्ड क्या क्या एप्लीकेशन उनके हो सकते हैं, वो सारी चीजें हम इसमें डिस्कस करेंगे। फिर ज्यामितीय ज्योमेट्री, फिर क्षेत्रमिति, जिसे हम मेंसुरेशन भी बोलते हैं, तो ये क्षेत्रमिति हो गई। इसके अलावा ऊंचाई, दूरी, प्रायिकता, तो प्रायिकता भी क्लास एट्थ में इंट्रोड्यूस हो गया था, तो चूंकि इंट्रोड्यूस हो गया था इसलिए हमने प्रायिकता भी लिया है और थोड़ा सा हम लोग क्रमचय संचय के बारे में भी बहुत बेसिक डिस्कस करने वाले हैं। फिर सांख्यिकी।
और आंकड़ों की व्याख्या, तो ये सब क्लास एट्थ में हमारा इंट्रोड्यूस हो चुका है। तो इसी के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस, पहले समझना है कि क्वेश्चन क्या है, बेसिक्स करने हैं और बेसिक्स के बाद कुछ क्वेश्चंस ऐसे जो कि थोड़ा मुश्किल, बेसिक से थोड़ा सा ऊपर, थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चंस है, वो सब हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर अभी आज जैसे मैंने आपको ये इंट्रोडक्शन दिया है अभी, ठीक है, इस इंट्रोडक्शन के साथ साथ मैं आपके साथ कुछ बहुत ही बेसिक से क्वेश्चंस भी डिस्कस करना चाहता हूँ और वो क्वेश्चंस बेसिक भी हो सकते हैं और उसमें थोड़ा सा एक दो क्वेश्चंस ऐसे भी हो सकते हैं जिसमें हमें थोड़ा सोचना पड़े, थोड़ा उनका डिफिकल्टी लेवल बाकी क्वेश्चन से ज्यादा हो। तो चलिए देखते हैं कुछ क्वेश्चंस। ठीक है, तो ओवरऑल गणित के क्वेश्चंस है ये। ठीक है, तो जितने भी क्वेश्चंस है, न्यूमेरिकल एबिलिटी, संख्यात्मक, ये सब गणित है और गणित है मतलब एप्टीट्यूड है। तो ये सब Quantitative Aptitude हम लोग इसको बोलते हैं या क्वांटिटेटिव रीजनिंग बोलते हैं। तो सब मिला जुला कर हमारा एप्टीट्यूड है कि क्वेश्चन दे रखा है, हमें कुछ बेसिक्स पता है, उन बेसिक्स पर हम लोग किस तरीके से क्वेश्चन को अप्रोच करते हैं। ठीक है, चलिए आइए फिर कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। पहला देखिए, यहाँ पर मैंने लिखा है, यदि एक से सौ तक सभी संख्याएं लिखी जाएं तो अंक तीन कितनी बार आएगा। तो एक से सौ तक सभी संख्याएं लिखी जाएं तो अंक तीन कितनी बार आएगा। ठीक है, तो अब यहां से देखते हैं कैसे हम लोग अंक तीन को देखेंगे। तो अंक तीन अगर हम ऐसे गिनने बैठे कि एक दो तीन में आएगा, फिर तेरह में आएगा, फिर तेईस में आएगा, फिर तीस में आएगा, फिर इकतीस में आएगा, तो हमें समय लग सकता है। ठीक है, तो अब हम कुछ एक पैटर्न बना ले। तो पैटर्न बनाएंगे तो हमने देखा कि ऐसा करते हैं, इकाई के स्थान पर देखते हैं कितनी बार आ रहा है। इकाई के स्थान पर तो तीन में आया, तेरह में, तेईस में, तैतीस वाला ये तीन भी है जो इकाई के स्थान पर है, फिर तैतालीस, और ऐसे इकाई के स्थान पर कहां तक जाएगा ये, तिरानवे तक। तो ये तो इकाई के स्थान पर लिखा गया है। ठीक है, अब ऐसे ही दहाई के स्थान पर भी आएगा। दहाई के स्थान पर कहां से आना शुरू होगा, तीस से। तो इसमें देखते हैं कि हमने देखा तीस, इकतीस, बत्तीस, तैतीस, चौतीस, पैंतीस से लेकर के और उनतालीस तक। ठीक है, तो ये जो हमारे पास आ गया, ये किस पर आया, पूरा का पूरा दहाई के स्थान पर। तो ये इकाई के स्थान पर और ये दहाई के स्थान पर। तो अब कुल मिला के गिन लेते। तो इकाई के स्थान पर देखिए कितनी बार आएगा। तो गिनने का तरीका भी बहुत आसान होना चाहिए। हम अगर देखें तो एक से लेकर नौ तक नौ संख्याएं और एक ये दस, तो इकाई के स्थान पर कितनी बार आया ये, दस बार। और दहाई के स्थान पर देखें।
दहाई के स्थान पर फिर से हम देख लें तो 30 से उनतालीस तक कितनी संख्याएं हैं? 10। तो 10 बार जो है ये दहाई के स्थान पर आया। तो कुल मिलाकर 10 प्लस 10 कितनी बार आया? 20 बार आया। तो इस तरीके के जो प्रश्न है वो पूछ लिए जा सकते हैं। तो अंक तीन कितनी बार आया? 20 बार आ गया। अब ये सामान्य हमारा जो है नंबर्स के ऊपर की नॉलेज है, ठीक है। इसमें कोई टॉपिक हमने नहीं लिया है कि एलसीएम पता हो, एचसीएफ पता हो, ये जनरल है, ठीक है। तो यहां से 20 हमारा आंसर आ गया। अब इसी के साथ साथ कुछ रिजल्ट्स हैं, वो रिजल्ट्स इस तरीके से हैं जैसे कि कोई भी हम एक के बाद एक आने वाले 100 नंबर लिख दे, उन 100 संख्याओं में प्रत्येक अंक जो 1 से 9 तक है वो 20-20 बार आता है। कहां पर आता है? लेकिन इकाई और दहाई के स्थान पर मिला करके 10 बार इकाई के स्थान पर आएगा और 10 बार दहाई के स्थान पर आएगा, ठीक है। आप कोई भी 100 संख्या है जो एक के बाद एक आने वाली है क्रम से, क्रमागत संख्याएं, आप उसमें इस चीज को टेस्ट कर सकते हैं और उसको हमें फर्दर आगे क्वेश्चंस में यूज करना होगा, ठीक है। तो यहां से ये चीज क्लियर है। अब हमें पता है इसका आंसर 20 है, चाहे वो 3 हो चाहे 4 हो, 4 भी 20 बार आएगा, 2 भी 20 बार आएगा, ठीक है, 100 तक की सभी संख्याओं में। चलिए आगे देखते हैं। और आप देखिए P बटे Q के रूप में किसी संख्या को परिमेय संख्या कब कहा जाएगा? परिमेय संख्या रैशनल नंबर कब कहा जाएगा? तो हमें से बहुत सारे लोगों को ये चीज पता है कि जितनी भी परिमेय संख्याएं हैं उसको P बटा Q के फॉर्म में हम लिख सकते हैं, लेकिन एग्जैक्ट डेफिनेशन हम लोगों को नहीं पता है, ठीक है। कुछ कुछ लोगों को पता है, कुछ को नहीं पता है। तो यहां से हम लोग चेक कर लेंगे कि एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या है ऑप्शंस की हेल्प से। तो पहला ऑप्शन है कि Q जीरो नहीं होना चाहिए, ये तो बिल्कुल ठीक बात है क्योंकि हर में जीरो नहीं आ सकता है। और P ग्रेटर देन Q, तो P Q से बड़ा हो, P Q से बड़ा हो, क्या ऐसा जरूरी है? ठीक है, ऐसा जरूरी नहीं है क्योंकि हमें पता है दो बटा तीन अगर हम लिखेंगे तो इसमें तो P छोटा है Q से, लेकिन ये एक परिमेय संख्या है, ठीक है। दूसरा, P तथा Q धनात्मक पूर्णांक है और Q जीरो नहीं होना चाहिए, तो धनात्मक पूर्णांक है तो जरूरी नहीं है, हो सकता माइनस दो और तीन लिख दे नीचे, तो माइनस दो बटे तीन भी एक परिमेय संख्या है। फिर P व Q पूर्णांक है और P भी जीरो नहीं है और Q भी जीरो नहीं है। अब इसमें सब कुछ ठीक है, P जीरो नहीं है।
क्यों? अगर हम केवल जीरो लिख दें, जीरो बटा में दो लिख दें, जीरो बटे तीन लिख दें तो जीरो ही आएगा। तो जो जीरो है वो एक परिमेय संख्या है, ठीक है, क्योंकि जीरो एक पूर्णांक भी है, तो जीरो एक परिमेय संख्या हो गई। आखिरी ऑप्शन देखें, P तथा Q पूर्णांक हैं और Q जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब ये जो ऑप्शन है ये करेक्ट ऑप्शन है, जिसमें हमें पता है कि P बटे Q के फॉर्म में तो लिख सकते हैं, साथ ही साथ हमें ये भी पता होना चाहिए कि जो P और Q है वो पूर्णांक होंगे और Q जो है वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन अगर आप देखें तो ये आपकी एक टेस्टिंग थी कि क्या आपको कंप्लीट डेफिनेशन पता है नहीं पता है उसके बारे में, ठीक है। अब ये देखिए क्वेश्चन में कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसको हम, जो हमारे पास विकल्प दे रखे हैं, विकल्पों का यूज करके हम लोग उसको क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, हल कर सकते हैं। देखिए तीन अंकों की पूर्ण वर्ग संख्या। अब पूर्ण वर्ग संख्या क्या होती है? पूर्ण वर्ग संख्या वो होती है जिसका वर्गमूल एक प्राकृतिक संख्या हो, ठीक है। तो ये भी हमें पता होना चाहिए। तो तीन अंकों की पूर्ण वर्ग संख्या इस प्रकार है कि इसे उल्टा करके देखने पर ये पूर्ण वर्ग संख्या ही दिखाई देती है। मतलब तीन अंकों की एक संख्या है, अगर हम उसे उल्टा कर दे तब भी वो एक पूर्ण वर्ग ही बनता है, ठीक है। तो निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प इस संख्या का वर्गमूल हो सकता है? उस संख्या का वर्गमूल। तो बहुत ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना है, ठीक है। अब ऐसे हमारे पास देखिए विकल्प दे रखे हैं। अब इन विकल्प में हमें हमें क्या करना है कि हम वर्ग लेकर के देख लें, क्योंकि ये सब वर्गमूल है। तो देखिए यहां से चौदह का वर्ग एक सौ छियानवे, बाईस का वर्ग चार सौ चौरासी और इकतीस का वर्ग नौ सौ इकसठ, ठीक है। अब चलिए अब यहां से देखें तो कौन से ऐसे हैं हमारे पास अंक जिनको अगर हम उल्टा करें तो हमें कुछ कंफ्यूजन जो है वो हो सकता है। तो जैसे नौ है, छह है, ठीक है, इन सब में हमें कंफ्यूजन हो सकता है। तो कुल मिलाकर के अगर हम संख्या के बारे में बात करें, अंक हटा दें, संख्या के बारे में बात करें तो संख्या में अगर हम देखें तो एक है, जीरो है, ये कोई कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करेंगे। तो यहां से देखिए यहां पर एक सौ छियानवे है, तो एक सौ छियानवे को अगर आप पलट देंगे तो ये छह इस तरफ आकर के क्या बन जाएगा, नौ।
और नौ क्या बन जाएगा? छह, और एक तो एक रहेगा ही, तो एक सौ छियानवे नौ सौ इकसठ दिखाई देगा हमें। और चार सौ चौरासी इसको पलटने पर तो ये चार हमें जो है गड़बड़ कर देगा, तो चार सौ चौरासी जो है वो नहीं हो सकता। ऐसे ही नौ सौ इकसठ है तो इसको पलट देंगे तो एक सबसे इधर आ जाएगा, फिर आएगा नौ, फिर आएगा छह। तो ये दोनों संख्याएं ऐसी हो सकती हैं जो अगर हम पलट दे तो भी एक पूर्ण वर्ग बनी रहेंगी। तो पहले भी पूर्ण वर्ग है और बाद में भी पूर्ण वर्ग रहेंगी। तो यहां से हम देखेंगे नौ सौ इकसठ और एक सौ छियानवे, मतलब उस संख्या का वर्गमूल चौदह भी हो सकता है और इकतीस भी हो सकता है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस है, क्योंकि अगर उसने ऐसा क्वेश्चन दिया है तो अब हम तीन ही तीन अंकों की अगर हम सारे के सारे वर्ग देखना शुरू करेंगे तो तो हमें टाइम लग जाएगा। तो सबसे अच्छा क्या चीज हो सकती है कि हम ऑप्शंस की हेल्प से चले जाएं, विकल्पों को देखें, उन्हीं का यूज करके आंसर फाइंड करने की कोशिश करें। चलिए आगे देखते हैं। इसमें दो टैंकों में क्रमशः ग्यारह सौ नब्बे लीटर और चौदह सौ पैंतालीस लीटर दूध है। यदि कंटेनर की अधिकतम क्षमता जो किसी भी टैंक में दूध की मात्रा को माप सकती है, दूध की मात्रा को माप सकती है, तो हमें क्या चीज यहां पर ध्यान में रखना है, अधिकतम ऐसी क्षमता जो, जो ये जो दो कंटेनर दे रखे, दो टैंक दे रखे हैं, ठीक है, इसमें से जो हमारे पास कंटेनर की क्वांटिटी है वो बराबर एक प्राकृतिक संख्या के रूप में कंटेनर्स उसमें से निकाले जा सके कि हमारे पास ऐसे हो पांच कंटेनर है या दस कंटेनर है या पंद्रह कंटेनर है, तो पूर्ण रूप से पूरा का पूरा जो इसमें दूध है वो इन कंटेनर्स के द्वारा मापा जा सके, ठीक है। तो वो कंटेनर की उसने पूछा है अधिकतम क्षमता क्या हो सकती है, और जो अधिकतम क्षमता है उसको ग्यारह सौ नब्बे एम प्लस चौदह सौ पैंतालीस एन के रूप में व्यक्त किया जाता है। तो एम और एन क्रमशः क्या क्या है, तो अभी यहां से हम लोग देखते हैं दो टैंकों में क्रमशः इतने इतने लीटर दूध है। तो अभी हमें ये समझ में आ रहा है कि हम इन दोनों में से इनका एक फैक्टर निकालें, ठीक है, इनका एक गुणनखंड ऐसा निकालें, और वो गुणनखंड कैसा होना चाहिए, बड़े से बड़ा, क्योंकि हमें उस कंटेनर की अधिकतम क्षमता चाहिए। तो क्या मैं बोल सकता हूं यहाँ पर हमें इन दोनों का महत्तम समापवर्तक निकालना है, एक ऐसा गुणनखंड जो दोनों में कॉमन हो, दोनों से निकाला जा सके और अपने आप में बड़े से बड़ा हो। तो हम लोग क्या बोलते हैं इसको, एच सी एफ। तो हमें एच सी एफ निकालना है पहले तो ग्यारह सौ नब्बे और चौदह सौ पैंतालीस का। तो जब हम एच सी एफ निकालेंगे तो आप ये करा करेंगे कि जितना भी हमें कॉमन दिख रहा है पहले हम निकालते जाते हैं, ठीक है। वैसे ही हम एचसीएफ निकाल लेंगे। तो देखिए दोनों संख्याएं पांच की गुणज हैं, तो हमने पांच निकाल लिया पहले, तो पांच गुणा, तो पांच दूनी दस, पांच तिया पंद्रह, पांच अट्ठे चालीस, पांच दूनी दस, पांच अट्ठे चालीस, पांच नेम पैंतालीस। अब इन दोनों संख्याओं को देखें तो हमें पता है कि ये दो सौ नवासी जो है ये सत्रह का वर्ग है, तो ये तो सत्रह से कटेगा ही कटेगा। साथ में इसको देख लेते हैं क्या ये भी सत्रह से कट रहा है क्या, तो सत्रह एकम सत्रह, छह आठ अड़सठ, सत्रह चौक अड़सठ, तो ये भी कट रहा है, तो पांच भी निकल गया और सत्रह भी निकल गया, तो सत्रह एकम सत्रह और सत्रह चौक अड़सठ, और ये सत्रह सत्रह हो गया। तो अब चौदह और सत्रह में से कुछ और कॉमन हम नहीं निकाल सकते, तो यहां से देखें तो सत्रह गुणा पांच कितना आ गया इसका एचसीएफ, पिचासी। तो पिचासी जो है वो कंटेनर की अधिकतम क्षमता हो सकती है जिसको पूरी पूरी बार में यूज करके हम दोनों कंटेनर का दूध निकाल सकते हैं, ठीक है। अब इस पिचासी को उसने बोला है, पिचासी को उसने लिखा है ग्यारह सौ नब्बे एम प्लस चौदह सौ पैंतालीस एन, इसके फॉर्म में लिखा है, और हमें एम और एन को ज्ञात करना है। तो एम और एन को ज्ञात करने के लिए सबसे अच्छा क्या है कि हम यहाँ पर ऑप्शंस हमारे पास हैं, ऑप्शंस का यूज करते हैं, कौन से ऑप्शन को यूज करके हमारे पास ये आंसर पिचासी आ जाए। तो पहला ऑप्शन अगर देखें कि m को पांच रखा है और n को माइनस छह, तो अगर हम m को पांच रखेंगे और n को माइनस छह रखेंगे तो थोड़ा सा देखिए पांच से जब हम इसको गुणा करेंगे तो अंतिम संख्या जीरो आनी है, और यहाँ छह से गुणा करेंगे तो छह पंजे तीस, तो अंतिम संख्या जीरो आएगी, ठीक है। प्लस हो या माइनस हो, तो ये जीरो और जीरो चाहे हम प्लस करें चाहे माइनस, जो हमारा रिजल्ट आएगा उसकी अंतिम संख्या जीरो आ जाएगी। तो ये आंसर हमारा नहीं हो सकता, तो पांच और छह वाला ऑप्शन हमारा आंसर नहीं हो सकता, तो इसको भी हटा दे। अब दूसरा क्या बचा हमारा, माइनस छह और पांच वाला। अब ये सारी चीजें हम सोचेंगे अपने आप माइंड में वहां पर, ठीक है, जरूरी नहीं हम लिखें, हमें सोचना ज्यादा है इसके बाद, ठीक है। अब माइनस छह और पांच है, अब देखिए यहां से m को अगर मैं माइनस छह लिख देता हूं, ये m प्लस चौदह सौ पैंतालीस एन, तो अगर ये हो गया माइनस छह और ये हो गया प्लस का पांच, ठीक है, तो छह गुणा जीरो जी जीरो और पांच पंजे पच्चीस, अंतिम संख्या पांच, तो इसके योग में पांच आएगा, ठीक है। अब देख लेते हैं, एक है हमारे पास माइनस छह और पांच और एक है छह और माइनस पांच, एक ऑप्शन है छह और माइनस पांच। चलिए अब देखते हैं, अगर हम इसको 1200 मान ले तो 12 छंग कितना हो जाएगा, बहत्तर, ठीक है, बहत्तर सौ। और यहां अगर हम देखिए बहत्तर सौ ही हो पाएगा इसमें, और इसमें से अगर हम 10 माइनस भी करेंगे 60, 12 मान करके 12 छंग बहत्तर, और चूंकि हमने 10 एक्स्ट्रा माना है तो 60 माइनस कर दे बहत्तर सौ में से, ठीक है, तो ये इकहत्तर सौ चालीस हो जाएगा, ठीक है। और यहां से देखिए ये चौदह पंजे सत्तर और सात हजार तो ये हो गया, और पांच चौक पैंतालीस गुणा पांच। अब ये थोड़ी थोड़ी सी कैलकुलेशन जो है वो हमें फास्ट करना सीखनी होंगी, ठीक है, जिसके लिए हम लोग कोशिश करेंगे कि कैलकुलेशन जब हम करें तो हम थोड़ा लिखें कम और सोचे ज्यादा। तो 45 गुणा पांच करना है, तो देखिए 45 का अगर हम दुगना देखें तो 90 हो गया, 90 और 90 तो 45 का 4 गुना कर दिया हमने 180, और एक बार 45 और जोड़ दे तो 225, ठीक है। तो यहां से ये जो डेटा आएगा हमारे पास ये कितना आ जाएगा हमारा सत सात बहत्तर हजार पच्चीस, और ये जो डेटा आएगा हमारे पास ये कितना सोचा था हमने, बारह चंग बहत्तर, दस और माइनस कर दे इकहत्तर चालीस, ठीक है। अब देखिए ये माइनस में आएगा और ये प्लस में आएगा, ठीक है। तो ये बड़ी संख्या है, बड़ी संख्या ही हमें प्लस में चाहिए, ये संख्या हमें माइनस में चाहिए, जबकि नीचे वाले ऑप्शन में हमें पता है कि ये प्लस में होगी छोटी संख्या और बड़ी संख्या माइनस में होगी, तो आंसर हमारा माइनस में आ जाएगा। तो हमें प्लस में चाहिए, तो थोड़ा सा अगर हम यहाँ से देखें तो कैलकुलेशन वाइज हमारा आंसर यहाँ से आ जाएगा। तो आंसर हमारा क्या होगा, बी ऑप्शन, एम बराबर माइनस छह और एन बराबर पांच, ठीक है। आप चेक भी कर सकते हैं आगे, ठीक है। अब आगे देखते हैं। अब जैसे ये क्वेश्चन है, इसमें वह न्यूनतम प्राकृतिक संख्या कौन सी है जो 1 से 10 तक की सभी संख्याओं से पूर्णतः विभाजित हो जाती है। मतलब 1 से 10 तक प्राकृतिक संख्याएं 1 से भी विभाजित हो, 2 से भी हो जाए, 3 से भी हो जाए, 4 से भी हो जाए, सबसे विभाजित हो रही है। तो सबसे विभाजित हो जाए मतलब सभी का कोई ना कोई गुणज होनी चाहिए। तो इन सबका 1 से 10 तक की संख्याओं का गुणज, तो हम उसको क्या बोलेंगे, और न्यूनतम भी, तो न्यूनतम संख्या जो गुणज हो।
तो हमें क्या निकालना है, लघुत्तम समापवर्तक मतलब एलसीएम निकालना है। तो जब हम एलसीएम निकालेंगे, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, तो थोड़ा सा अगर हम इसे इंग्लिश में देखें तो हमें थोड़ा ज्यादा क्लियर हो जाएगा। लीस्ट कॉमन और मल्टीपल मतलब गुणज, ठीक है। तो सबसे छोटा सभी का कॉमन गुणज, तो हमें क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है या लघुत्तम समापवर्तक निकालना है। तो अब एक से दस तक की संख्याओं का अगर हम देखें एलसीएम, ठीक है, तो या तो हम एलसीएम निकाल लें, हम ऑप्शन से भी कर सकते हैं। देखिए सारे ऑप्शंस दे रखे हैं, हम चेक करते जाएं कि भाई देखें दो से, तीन से, चार से, पांच से कौन कौन सी संख्या यहाँ विभाजित हो रही है, वो भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा जब भी हमें इतनी संख्याओं का एलसीएम निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, इन संख्याओं को प्राइम गुणजों के फॉर्म में लिख देंगे, प्राइम गुणनखंडों के फॉर्म में, ठीक है, अभाज्य गुणनखंडों के फॉर्म में लिखेंगे, प्राइम फैक्टर्स। तो प्राइम फैक्टर्स अगर हम करें तो एक तो एक ही लिखेंगे, दो का दो, हम लोग क्या कर रहे हैं इसके अभाज्य गुणनखंड, ठीक है, तीन को तीन लिखेंगे, चार हो गया हमारा दो स्क्वायर, पांच तो है ही अभाज्य संख्या, छह हो गया दो गुणा तीन, सात सात हो गया, आठ को हमने लिख दिया दो की घात तीन, नौ हो गया तीन की घात दो, और दस हो गया दो गुणा पांच, ठीक है। तो ये हो गया। अब यहां पर हमें इन सबका एलसीएम लिखना है, तो अगर हम यहाँ पर एक ऐसा नंबर लिखेंगे जो इन सबका गुणज हो, तो उसमें क्या होना चाहिए, जो ऊपर जितने भी अभाज्य संख्याएं लिखी हैं सबकी अधिकतम घात उसमें आनी चाहिए। तो अगर हम देखें यहां से तो कितना हो जाएगा, दो, दो की अधिकतम घात कौन सी है, जो आठ में आई है तीन। अब देखिए दो की घात तीन लिख दी तो और बाकी सब दो की छोटी घातों से तो ये विभाजित हो ही जाएगा। फिर तीन की घात कितनी आएगी, अधिकतम, तीन की अधिकतम घात ये हो गई, और फिर पांच भी होना चाहिए और सात भी होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो संख्या आएगी ये इन सभी संख्याओं का क्या निकाल लिया हमने, लघुत्तम समापवर्तक एलसीएम। तो अब देखिए ये जो एलसीएम आया है हमारे पास, इसको हम लोग कैलकुलेट कर लें। पहली चीज एलसीएम निकालने का मेथड क्लियर है, सभी संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के फॉर्म में लिख दिया हमने, और उसके बाद हमने क्या किया, जितनी भी अभाज्य संख्याएं लिखी हुई हैं उन सभी अभाज्य संख्याओं की जो अधिकतम घात है वो इस एक्सप्रेशन में आनी चाहिए। तो जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा टू फाइव बीस, तो पच्चीस सौ बीस, टू फाइव टू जीरो। तो हमारा आंसर हो गया डी ऑप्शन, ठीक है। तो थोड़ा सा ऐसे क्वेश्चंस भी हम लोग करेंगे क्लासेस में।
अच्छा, कुछ हमें बेसिक क्लियर होना चाहिए कि हम किसी चीज, किसी भी संख्या को अनुपात में किस तरीके से बांट देंगे। तो जैसे देखिए, कंपनी में लाल, हरे, पीले बल्ब इस अनुपात में है, ठीक है। यदि एक सप्ताह में कुल सात हजार सात सौ चौहत्तर बल्ब का उत्पादन होता है तो पीले रंग के कितने बल्बों का उत्पादन हुआ? तो अब देखिए, ये बहुत आसान क्वेश्चन है। सिर्फ और सिर्फ हमें इस संख्या को इस अनुपात में बांटना है और इस सात के अनुरूप कौन सा मान होगा वो हमें निकालना है। तो पहले यहां से देख लें, तो कैसे बांटेंगे, चार और दो छह और सात तेरह, तो जो कुल तेरह भाग हैं वो किसके बराबर है, सात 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 चार। और हमें कितने भाग निकालने हैं, सात भाग निकालने हैं। तो बहुत आसान है, तो एक भाग निकाल लेते हैं। तो एक भाग हमने निकाल लिया, तेरह पंजे पैंसठ, बारह एक सौ सत्ताईस, तेरह निम्मा एक सौ सत्रह, दस एक सौ चार, तेरह अट्ठे एक सौ चार, ठीक है। तो एक भाग पांच सौ अट्ठानवे के बराबर है, तो सात भाग कितने के बराबर होंगे, तो सात गुणा पांच सौ अट्ठानवे। तो जब आप ये करेंगे तो अगर हम इसे छह सौ मान लें तो छह सत्ते बयालीस, बयालीस सौ से थोड़ा सा कम, कितना कम, ये छह सौ में कितना कम, दो कम, दो और सात चौदह, तो चौदह कम कर दे उसमें। तो जब आप चौदह कम करेंगे बयालीस सौ में तो हमारा आंसर आ जाएगा इकतालीस सौ अस्सी। ठीक है, तो मेरे हिसाब से आपको ये चीज समझ में आ रही होगी कि जो क्वेश्चंस है वो सरल भी हो सकते हैं, थोड़े से कठिन भी हो सकते हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि हमें बेसिक कॉन्सेप्ट्स उनके क्लियर होने चाहिए। चलिए एक क्वेश्चन और ट्राई करते हैं। देखिए इसमें अब ये क्वेश्चन परसेंटेज का भी है और लाभ हानि का भी है। तो देखिए, एक दुकानदार साड़ियों पर बीस प्रतिशत की छूट देता है तथा पुनः घटे हुए मूल्य पर दस प्रतिशत की छूट देता है। यदि एक साड़ी का अंकित मूल्य आठ सौ है तो उसका विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले अंकित मूल्य आठ सौ है, तो हमें जो भी छूट मिलती है हमेशा अंकित मूल्य पर मिलती है। तो ये हमारा आठ सौ रुपए है, आठ सौ रुपए में से उसको कितने की छूट मिली, बीस प्रतिशत। तो अब हमें बीस प्रतिशत आठ सौ का निकालना आना चाहिए। तो दस प्रतिशत कितना हो जाएगा, अस्सी, तो बीस प्रतिशत हो गया एक सौ साठ। तो एक सौ साठ रुपए कम हो गए, तो एक सौ साठ कम हुए तो कितने पर हो गया ये छह सौ चालीस रुपए। अब छह सौ चालीस रुपए की हो गई साड़ी। उसके बाद उसने बोला घटे हुए मूल्य पर दस प्रतिशत की छूट और दे देता है। तो ये जो 640 है इसमें 10 प्रतिशत की छूट और मिल गई, तो 10 प्रतिशत छह सौ चालीस का मतलब चौसठ रुपए और कम हो गए। तो चौसठ रुपए कम होंगे तो 640 में से 40 कम कर ले और 24 और कम कर लेते हैं, तो 600 में से 24 गया तो कितना बचेगा, पाँच सौ छिहत्तर रुपए। तो फाइनली जो साड़ी है वो पाँच सौ छिहत्तर रुपए में बिक गई। तो ऐसे जो क्वेश्चंस है इसमें जरूरी नहीं है कि हम कोई फॉर्मूला लगाएं, इसको हम ऐसे ही कर सकते हैं और ऐसे ही करना चाहिए। ठीक है, डेटा भी बहुत आसान सा है, बीस प्रतिशत दस प्रतिशत, तो इसी तरीके से हम उन क्वेश्चंस को फटाफट कर दें। ठीक है, क्योंकि हमें हर एक सेक्शन में पंद्रह में से बारह बारह क्वेश्चंस करने हैं, तो थोड़ा सा हमारा स्पीड जो है ज्यादा होनी चाहिए। स्पीड ज्यादा होने के लिए हम फॉर्मूले की बजाय कुछ सौ दो सौ कुछ संख्याएं जो क्वेश्चन में ही दे रखी हैं उसी के ऊपर हमें काम करना है। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन और ट्राई करते हैं। अब देखिए इसमें दे रखा है, अब ये क्वेश्चन हम लोग थोड़ा सा अनुपात से सीखेंगे कि अनुपात का हम यूज कैसे कर सकते हैं क्वेश्चंस में। इसमें 75 ग्राम चीनी के एक विलयन में 30% चीनी है। ठीक है, विलयन में चीनी की कितनी मात्रा मिलाई जाए ताकि उसमें चीनी 70% हो जाए। ठीक है, तो पहले चीनी कितनी है, 30%, उसके बाद चीनी ही मिला रहे हैं हम लोग और चीनी की मात्रा 70% कर दे रहे हैं। तो देखिए यहां से पहले अगर हम देखें तो कुछ चीनी है तो बचा हुआ क्या है, पानी। तो हमेशा अगर दूसरा कंपोनेंट नहीं दे रखा है और एक विलयन की बात हो रही है तो जो दूसरा अवयव है वो हम पानी लेते हैं। तो पहले 30% चीनी है तो 70% पानी था, तो हम बोल सकते हैं कि पहले चीनी और पानी 30 70 मतलब 3 और 7 के अनुपात में थे। अब इसमें चीनी जो है हम मिला रहे हैं और उसमें चीनी कितनी हो जाए, 70, तो अगर चीनी 70 हो जाएगी तो पानी कितना रह जाएगा, 30, तो ये सात अनुपात तीन में हो जाए। तो कहना क्या चाह रहा है, पहले चीनी और पानी 3 और 7 के अनुपात में थे, कितनी चीनी मिलाई जाए जिससे वो 7 और 3 के अनुपात में आ जाए। ठीक है, तो यहां से देखिए अब अगर आप ये चीज समझ पा रहे हैं तो ये क्या है, इसमें क्वेश्चन में जो पानी की मात्रा है वो चेंज नहीं हो रही है, वो जितनी पहले थी उतनी ही बाद में भी है, केवल चीनी मिलाई जा रही है। तो ये जो पानी वाली संख्या है ना, ये हम दोनों अनुपातों में समान कर दें। तो समान करने के लिए 3 और 7 की जगह पर एक संख्या लिखनी है हमको, तो वो संख्या हम कैसे लेंगे, 3 और 7 का एलसीएम ले ले, लघुत्तम समापवर्तक। तो यहाँ हमने 3 से गुणा कर दिया और यहाँ 7 से गुणा कर दिया। अब देखिए ऊपर वाला अनुपात क्या बन गया, तीन तिया नौ, अनुपात इक्कीस और नीचे वाला उनचास अनुपात इक्कीस। तो हमने पानी की मात्रा समान कर ली। अब जब पानी की मात्रा समान हो गई तो चीनी हम देख सकते हैं कितने भाग जो है वो जोड़ रही है। तो पहले तो हम ये देखें कि पहले जो हमारा था 9 प्लस इक्कीस कितना था, पिछहत्तर ग्राम। तो जो 30 भाग है वो है पिछहत्तर ग्राम, ठीक है। तो कितनी चीनी यहां से जुड़ रही है देखें तो 40 भाग, तो 40 भाग जो है, जो 40 भाग होगा वो कितने ग्राम होगा, उतनी ही चीनी हमें जोड़ देनी है। तो 30 ग्राम 75 ग्राम, 30 भाग हमें दे रखा है 75 ग्राम है, तो 40 भाग कितने ग्राम के बराबर होंगे, ठीक है। तो यहां से हम आसानी से कर लेंगे पिछहत्तर बटे तीस गुणा चालीस, तो यहां से ये हो गया 25 गुणा चार सौ। तो कितने ग्राम हमें चीनी मिला देनी है, 100 ग्राम चीनी मिला देनी है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को देखिए, मैंने आपको बताया कि हम अनुपात की मदद से कैसे कर सकते हैं। तो ऐसे कुछ कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको हम प्रतिशतता की मदद से कर सकते हैं, अनुपात की मदद से कर सकते हैं। तो किसी भी क्वेश्चन को करने के एक से ज्यादा मेथड्स हो सकते हैं। अब उस समय हमको क्वेश्चन के डेटा के हिसाब से कौन सा मेथड अप्लाई करना है वही चीज सोचनी है, और वही चीज आपकी थोड़ा सा कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हो, थोड़ी आपकी प्रैक्टिस हो, तो आप वहां से सीख सकते हैं, ठीक है। तो आज के सेशन में जो भी मैंने आपके साथ डिस्कस किया, आपको मैंने कुछ ब्रीफ बताया टॉपिक्स क्या क्या हो सकते हैं, और कुछ कुछ टॉपिक्स के ऊपर कुछ क्वेश्चंस, कुछ आसान, थोड़े से कुछ मुश्किल, ठीक है, उनसे आपने कुछ ना कुछ क्वेश्चन से सीखा भी होगा, मैं उसी उम्मीद करता हूँ, ठीक है। तो आगे फिर हम लोग क्लासेस में मिलेंगे, हर एक टॉपिक को हम विस्तृत रूप से उसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। ओके, धन्यवाद, थैंक यू।